नमस्कार विद्यार्थियों, तर्क संग्रह के जिस विषय के बारे में हम आज चर्चा करेंगे वह है आत्मनिरूपण, यानी आत्मा के बारे में न्याय और वैशेषिक दर्शन क्या कहता है, उसे कैसा मानता है, इसके बारे में आज चर्चा करेंगे। आत्मनिरूपण के संबंध में कहते हैं, ज्ञानाधिकरणमात्मा स द्विविधो जीवात्मा परमात्मा चेति तत्रेश्वरः सर्वज्ञः परमात्मा एक एव जीवस्तु प्रतिशरीरं भिन्नो विभुर्नित्यश्च। अर्थात ज्ञान के आश्रय को आत्मा कहते हैं। ज्ञान का अधिकरणम जो अधिकरण है वह आत्मा कहलाता है। आत्मा शब्द पुल्लिंग का होता है। देखने में आकारांत शब्द है और लगता है कि वह स्त्रीलिंग का होगा, किंतु यह शब्द पुल्लिंग का है। मूल में यह शब्द आत्मन शब्द है, नकारांत शब्द है। कभी-कभी साक्षात्कार इत्यादि में आत्मा शब्द का लिंग पूछ लिया जाता है। क्योंकि यह दिखने में तो स्त्रीलिंग की तरह लगता है, लेकिन और आत्मा होती है, इस प्रकार का हम प्रयोग हिंदी में भी करते हैं। तो इस प्रकार के प्रयोग के कारण इसमें संशय उत्पन्न होता है कि यह कौन से लिंग का है। तो नकारांत पुल्लिंग शब्द है। रूप चलते हैं आत्मा, आत्मानौ, आत्मानः, आत्मानम, आत्मानौ, आत्मनः। तृतीय विभक्ति में आत्मना, आत्मभ्याम, आत्मभिः। तो इस प्रकार से इसके रूप चलते हैं। किसको माना गया है आत्मा? जो ज्ञान का अधिकरण है, यानी ज्ञान का आश्रय है, ज्ञान जिसमें रहता है, जिसमें जो चीज़ रहती है वह कहलाती है अधिकरण। तो ज्ञान का जो अधिकरण है उसे आत्मा कहते हैं। यह दो प्रकार की है। न्याय और वैशेषिक दर्शन के अनुसार आत्मा को दो प्रकार का बताया है, एक जीवात्मा, दूसरा परमात्मा। तत्र ईश्वरः, तत्र ईश्वरः सर्वज्ञः। यहाँ पर जो परमात्मा है वो ईश्वर है। ईश्वर का मतलब होता है जो सभी का स्वामी हो, और सर्वज्ञ है और सभी कुछ जानने वाला है। और वो कैसा है? संख्या में एक एव, वह संख्या में एक ही है। जीव को जीवस्तु प्रतिशरीरम भिन्नो, लेकिन जो जीवात्मा है प्रति यानी प्रत्येक शरीर में भिन्नो भिन्न है, अलग अलग है, और विभू है फिर भी वह, और नित्यश्च, और फिर भी वह नित्य है।
तो इस प्रकार का जीवात्मा और परमात्मा के भेद से आत्मा को दो प्रकार का बताया है। ज्ञानाधिकरणम आत्मा कहा है, ज्ञान का अधिकरण है। कहने का तात्पर्य है कि ये उस प्रश्न का जवाब है कि बहुत सारे ऋषि मुनि जो हिमालय की कंदराओं में कभी तपस्या करते थे, उनको ज्ञान कैसे होता है, उनको सब विषयों के बारे में पता कैसे होता है। क्योंकि प्रत्येक शरीर में हमारे जो आत्मा या कोई भी जीव जो निवास करता है, जिसे हम जीव कह सकते हैं, आत्मा भी ना कहें तो तो जो जीव निवास करता है वही ज्ञान का अधिकरण है, उसी में ज्ञान निवास करता है। इसीलिए जब जब हम अपने भीतर ही झांक कर देखते हैं तब हमें कब कहीं कई विषयों का अनुभव होने लगता है। इसीलिए वेदांती कहते हैं कि हमारे यहाँ आत्मा के ऊपर जो जीव की आत्मा है उस पर एक माया का आवरण होता है और वह जब आवरण हट जाता है तब उसमें ज्ञान उद्भूत होता है। तो ज्ञान हमारे भीतर ही है, उसे बाहर खोजने की आवश्यकता नहीं होती है, ऐसा इनका कहने का तात्पर्य है। अब इसमें जो लक्षण किया है कि ज्ञानाधिकरणम आत्मा, उसका उस लक्षण में अगर हम समवाय संबंध भी जोड़ दें तो समवायेन ज्ञानाधिकरणम आत्मनो लक्षणम, कि समवाय संबंध से ज्ञान का जो अधिकरण है वही आत्मा कहलाती है। यानी ज्ञान सर्वदा सर्वदा से आत्मा में ही निवास करता है, आत्मा ही उसका आश्रय है, आत्मा ही ज्ञान का अधिकरण है। प्रत्यक्ष प्रमाण से, प्रत्यक्ष प्रमाण क्या कहलाता है? प्रत्यक्ष प्रमाण वो होता है जो हम अपनी ज्ञानेंद्रियों से ज्ञान अनुभव करते हैं। हमारी चक्षु, श्रोत्र, जिह्वा, घ्राण और त्वक, इन इंद्रियों से जिस भी ज्ञान का ग्रहण किया जाता है वह सब क्या होता है? प्रत्यक्ष प्रमाण होता है। आप इसको ऐसे ऐसा नहीं समझिए कि आँखों से जो देखा जाता है वही प्रत्यक्ष होता है, ऐसा नहीं है। जो पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, श्रोत्र, त्वक, चक्षु, जिह्वा और घ्राण, इन पांच ज्ञानेंद्रियों से जिस भी ज्ञान का ग्रहण किया जाता है वह सभी प्रत्यक्ष की श्रेणी में आता है। अथवा अनुमान प्रमाण से, अथवा और कोई भी जो प्रमाण माने जाते हैं, जैसे उपमिति प्रमाण माना जाता है, शब्द प्रमाण माना जाता है, किसी भी प्रमाण से जो भी ज्ञान हमें प्राप्त होता है या किसी भी प्रमाण से जो हमें ज्ञान हो रहा है, उन सभी प्रकार के ज्ञानों का जो केंद्र स्थान है वह आत्मा है। जो भी ज्ञान हम ग्रहण करते हैं वो आत्मा के भीतर रहता है। इस बात को ऐसा भी कह सकते हैं कि पहले से ही ज्ञान आत्मा के भीतर है, जिसका आवरण हमें हटाना है, अथवा जो भी ज्ञान हमने प्राप्त किया है वह आत्मा के भीतर रहता है।
अब ईश्वर की बात कर रहे हैं, आत्मा की बात कर रहे हैं, तो वह किस प्रमाण से सिद्ध होती है? क्या किसी ने देखा है ईश्वर को? क्या किसी ने आत्मा को देखा है? तो हमारा उत्तर होगा कि नहीं, वह दिखता तो है ही नहीं, देखा ही नहीं उसे। तो न्यायिक जो है वह आत्मा की सिद्धि अनुमान प्रमाण से करते हैं। चूँकि प्रत्यक्ष से सिद्धि नहीं हो पाती है तो अनुमान प्रमाण से करते हैं। ये अनुमान प्रमाण क्या होता है? जब भी कोई विषय प्रत्यक्ष ज्ञानेंद्रियों से नहीं देखा जा सके, नहीं जाना जा सके, तो उसे एक अनुमान से जाना जाता है। कैसे? जैसे प्रमाण में देते हैं, क्षित्यंकुरादिकम कर्तृजन्यम कार्यत्वात् घटवत। क्षिति का मतलब है पृथ्वी और अंकुर आदि, उसमें जो पृथ्वी में जो बीज अंकुर होते हैं ये कर्तृजन्य है, ये सब कोई ना कोई इसको उत्पन्न करने वाला है। पृथ्वी उत्पन्न हुई है, बीज से अंकुर उत्पन्न होता है, तो ये स्वतः तो उत्पन्न नहीं होता, कोई ना कोई शक्ति, कोई ना कोई पावर, कोई तो ऐसी चीज़ होती है जिसमें हमने पृथ्वी पर बीज डाला और उसमें अंकुर निकलने लगेगा। तो स्वतः प्रस्फुट वो भले ही होता है, लेकिन उसमें कोई ना कोई शक्ति तो होती ही है। तो कर्तृजन्यम यानी कर्ता से उत्पन्न होते हैं, क्योंकि ये सब क्या है? कार्य है। पृथ्वी का उत्पन्न होना, पृथ्वी पर जो बीज डालने बीज डालने से अंकुर का उत्पन्न होना, ये सब क्या है? एक कार्य है। और चूंकि कोई भी कार्य होता है वो कर्तृजन्य होता है, यानी कर्ता के द्वारा किया ही जाता है। तो उस कर्ता को करने वाला, उस उस कार्य को करने वाला कोई ना कोई कर्ता तो है ही। इसीलिए यह सिद्ध होता है। जैसे घट, घट का मतलब घड़ा, क्या वो स्वयं बन जाता है? तो हमारा उत्तर नहीं। उसे कौन बनाता है? उसे कुंभकार बनाता है। कुंभकार जैसे घट का निर्माण करता है, वैसे ही पृथ्वी और इस पे उत्पन्न होने वाले अंकुर इत्यादि को उत्पन्न करने वाला कोई ना कोई करता है। इसीलिए ये जितने भी कार्य हैं, घट बनाना एक कार्य है, पृथ्वी पर पृथ्वी निर्माण और उसके बाद क्षिति उस पे अंकुर इत्यादि का निर्माण होना, यह सब भी क्या है? एक कार्य है। तो जो जो कार्य होते हैं उन उनको करने वाला कोई ना कोई कर्ता होता है। तो इस प्रकार की अनुमिति बनाने से यह निष्कर्ष निकलता है कि अनुमान प्रमाण से सिद्ध होता है कि ईश्वर नाम की कोई सत्ता इस ब्रह्मांड पर विद्यमान है। क्योंकि देखिए अब इसको पढ़ लेते हैं। क्षित्यंकुरादिकम कर्तृजन्यम कार्यत्वात् घटवत। पृथ्वी, बीजांकुर आदि सब कुछ कर्ता से उत्पन्न होते हैं, क्योंकि ये सब क्या है, एक कार्य है। तो जो जो कार्य होता है वे सब कर्ता के बिना उत्पन्न नहीं हो सकते हैं, जैसे कि घड़ा या संसार में कोई भी कार्य है, वस्त्र बनाने का कार्य है इत्यादि, या फिर हम खेती करते हैं इत्यादि, उनमें से कोई ना कोई उनको भी करने वाला कोई होता है, लेकिन उसमें जो बीज प्रस्फुटित होता है उसे करने वाला कौन है? ये पृथ्वी का निर्माण स्वयं नहीं हुआ है, इसे करने वाला कोई ना कोई है। ऐसा तर्क न्यायिक देते हैं, यानी न्याय दर्शन को मानने वाले। तो न्याय दर्शन के अनुसार, या फिर हम आज तर्क संग्रह पढ़ रहे हैं, इस दर्शन के अनुसार जो परमात्मा है उसकी सिद्धि वह अनुमान प्रमाण से करते हैं। तो समवाय संबंधेन नित्य ज्ञान ईश्वरः, यानी समवाय संबंध से जो नित्य ज्ञानवान है, जो सर्वशक्तिमान है, उसी को परमात्मा कहते हैं। तो परमात्मा सर्वज्ञ है, वह ईश्वर है, यानी सभी का स्वामी है, ऐसा न्याय दर्शन मानता है। और समवाय संबंध से ही उसमें ज्ञान की सिद्धि करता है कि उसमें जो ज्ञान रहता है, ईश्वर में जो ज्ञान रहता है, परमात्मा में जो ज्ञान रहता है, वह समवाय संबंध से रहता है। अब चूंकि उसी का अंश जीवात्मा है तो उसमें भी ज्ञान का वह भी अधिकरण होगा, लेकिन कैसे ज्ञान का? जो ईश्वर से उत्पन्न होने वाला ज्ञान है वही ज्ञान जीवात्मा में रहता है। इस संबंध में क्या लिखते हैं? समवाय संबंध से जन्य का मतलब उत्पन्न होने वाला ज्ञान जिसमें रहता है वह क्या है? जीवात्मा है। समवायेन जन्य ज्ञानाधिकरणत्वं जीवत्वं। समवाय संबंध से जन्य का मतलब है उत्पन्न होने वाले ज्ञान का जो अधिकरण है वह जीवात्मा है। इस बात को ऐसे समझिए कि एक बहुत बड़ा समुद्र है, समुद्र बड़ा ही होता है, तो समुद्र है उसमें अथाह जल है। उस जल का कुछ हिस्सा आप किसी छोटे तालाब में, आप कटोरी में, गिलास में, जग में, किसी में भी एक भरते हैं, अपनी अंजुली में भरते हैं, तो वह जो जल राशि है वो कहाँ से निकल कर आई? समुद्र से निकल कर आई है। तो समुद्र तो उस अथाह जल का स्रोत है और उससे निकलने वाला जो छोटा जल है, जिसको आप तालाब किसी भी में भी करते हैं, वह क्या है? एक तरह से जीवात्मा के संबंध में मानिए। तो जो अथाह जल राशि वाला भाग है वह क्या है? परमात्मा है। यानी जो अथाह ज्ञान का स्रोत है, जिसमें समवाय संबंध से ही ज्ञान रहता है, वह क्या है? परमात्मा है, ईश्वर है, वह सब कुछ जानने वाला है, सर्वज्ञ है वह। और उसी में से उत्पन्न होने वाले उस जीवात्मा के उस परमात्मा का ही अंश क्या है? जीवात्मा है। तो वह जीवात्मा उस परमात्मा से उत्पन्न होने वाले ज्ञान को धारण करने वाली है, उसको आश्रय प्रदान करने वाली है, इसलिए वह जन्य ज्ञान का अधिकरण होगी। इस प्रकार भी जीवात्मा का लक्षण किया जाता है। अब जीवात्मा को क्या बताया है? विभू बताया है, अर्थात वह भी सभी मूर्त द्रव्यों से संयोग रखने वाली है। अब देखिए मूर्त द्रव्य क्या होते हैं, हमने पिछली बार भी चर्चा की है इसके बारे में। पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आत्मा, आ, मन। पृथ्वी, जल, तेज, वायु और मन, इनको कहा गया मूर्त द्रव्य। आकाश मूर्त द्रव्यों में नहीं गिना जाता है। फिर और ये कैसा है? विभू है। इस जीवात्मा का भी उत्पत्ति और विनाश नहीं होता है। शरीर ही उत्पन्न होता है और शरीर ही विनाशशील है। अर्थात इस शरीर के अंदर जो एक जीव है, जिससे हमारे शरीर में चेतना संचरित होती है, तो वह जो चेतना है, वो जो जीवात्मा है, उसका कभी भी उत्पत्ति और विनाश नहीं होता है। ऐसा भगवत गीता में भी लिखा हुआ है। श्रीमद् भगवत गीता में भगवान कहते हैं कि जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च। जात जिस जो उत्पन्न हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है, और जो जातस्य ही ध्रुवोर मृत्यु, जिसने जन्म लिया है, जातस्य यानी जन्म लेने वाले की, ध्रुव यानी निश्चित है मृत्यु, और ध्रुवम जन्म, जिसने जन्म लिया है, ध्रुवम जन्म मृतस्य च, और जिसकी मृत्यु हो चुकी है उसका जन्म पुनः होगा। और आत्मा के संबंध में लिखते हैं कि तो ये अ, अ, जो जन्म और मृत्यु हो रही है वह किसकी हो रही है? शरीर की हो रही है। आत्मा के संबंध में लिखते हैं, वसांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीरानि विहाय जीर्णानि नवानि संहाति नवानि देहि। यानी जो अन्यानि संहाति नवानि देहि, कि वसांसि जीर्णानि, जैसे हम पुराने वस्त्रों को त्याग करके नए वस्त्रों को धारण करते हैं, वैसे ही ये जीवात्मा है, ये पुराने वस्त्रों को त्याग करके, पुराने शरीरों का त्याग करके नए शरीरों को धारण करती है। अर्थात वह तो नित्य है, अटल है, उसका, उसकी कभी मृत्यु नहीं होती। अक्लेद्यो तो जो ये जीवात्मा है ये उत्पत्ति और विनाश से रहित है।
ऐसा ही भगवत गीता में भी लिखा हुआ है। तो अब जीवात्मा में कुछ गुण पाए जाते हैं, वो कौन कौन से हैं? संख्या, परिमाण, पृथकत्व, संयोग, विभाग, बुद्धि, सुख, दुख, इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, धर्म, अधर्म और भावना नामक संस्कार, ये सभी गुण जीवात्मा में रहते हैं। देखिए, एक प्रसंग कुछ कुछ व्यक्ति कहते हैं कि जो सद्यजात शिशु है वह उत्पन्न होते ही माता के दूध के लिए लालायित रहता है और थोड़ी देर बाद ही वो स्वयं पीने लगता है। उस दूध पीने के बाद उसकी भूख भी शांत हो जाती है। तो सद्यजात जो अभी अभी शिशु उत्पन्न हुआ है उसकी इस प्रकार की प्रथम प्रवृत्ति को देखकर हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि इस कार्य में वह पहले से ही अभ्यस्त था। जो शिशु अभी उत्पन्न हुआ है उसकी अभ्यस्तता के में क्या प्रमाण है? तो यही है कि इसीलिए वह पूर्व में भी उसने यह कार्य किया होगा। तो पूर्व जन्म के संस्कार ही शिशु को दुग्धपान के लिए इत्यादि कार्यों में प्रवृत्त करते हैं। इन सभी प्रवृत्तियों से हमें क्या लगता है कि जीवात्मा नित्य है और वह शाश्वत है। इसके प्रमाण शास्त्रों में बहुत मिलते हैं, तो आप उसके लिए भगवत गीता का द्वितीय अध्याय में कुछ कुछ श्लोक हैं, उन्हें आप यहाँ जब परीक्षा में आत्मा का लक्षण आता है, आपको उसकी व्याख्या करनी हो तो आप वहाँ से श्लोक कोट करके विशेष में, टिप्पणी में अथवा अपनी व्याख्या में उसको लिख सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। हम अगले में अगले पदार्थ द्रव्य के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।